नमस्कार दोस्तों दोस्तों ये मुर्गी जो आप देख रहे हैं, ये मुर्गी है प्योर कुड़क। अब इस मुर्गी की जो है हम कुड़क हटाएंगे। ये जो है ऐसा हाथ करने पे जो है काटने को दौड़ती है। इस मुर्गी की जो हम कुड़क हटाएंगे, इसके कुड़क रहने से क्या नुकसान है और कुड़क हटने से क्या फ़ायदा है मैं आपको बताऊंगा। इसके जो है कम से कम 21 दिन में तो ये बच्चे निकालेगी और कम से कम तीन महीने जो है बच्चों को पालेगी। तो ये काफ़ी लंबा समय ले जाएगी कुड़क रहने में और, और अंडे हैच कराने में। ये तो हो गया नुकसान। और यदि हम इसे इसकी कुड़क हटा देंगे, कुड़क हटाने के कई तरीके हैं। और ये कुड़क हटाने के बाद 10-15 दिन बाद जो है मुर्गे से क्रॉसिंग पा जाएगी, हीट पा जाएगी। क्रॉसिंग पे आने के बाद ये जल्दी ही जो है फिर 10-15 दिन बाद ही जो है अंडे को आ जाएगी। तो इसी तरीके से जो है एक महीने के अंदर अंदर जो है ये दोबारा अंडे को आ जाएगी। कुड़क हटाने का जो है इसे मैं पहले जैसे आज ये एकांत में बैठी है बिल्कुल एक तरीके से, इसे एक अलग अकेला बिल्कुल एकांत में नहीं बैठने देना, इसे और मुर्गों के साथ या मुर्गी के साथ छोड़ देना है ताकि और मुर्गी इसे हमेशा लड़ती रहे, झगड़ती रहे और इसे जो है अकेला ना बैठने दें, तो उसकी कुड़क जो जल्दी हट जाएगी। एक तो ये तरीका है, मुर्गे के साथ इसे मारेंगे, काटने को दौड़ेंगे तो उसकी कुड़क जो जल्दी हट जाएगी। एक तो तरीका ये है कुड़क हटाने का, बहुत आसान तरीका। दूसरा तरीका ये है कि इसे जो है हम नहा, इसे जो ताज़े पानी में, ताज़ा पानी हो नॉर्मल, इसे जो नहवाएंगे हम, नहवाने से जो है इसकी कुड़क जो है हट जाएगी। एक एक ये भी तरीका है। या आपने देखा भी होगा इसकी नाक में जो है, नाक में यहाँ पे नाक में जो है वो घेर देते हैं, इसकी पूंछ का या साइड का कोई भी बाजू बाजू का पर इसकी नाक में घेर दो तो इसकी जो है ना ये उसमें इसका ध्यान जो रहेगा उस पर में निकालने में रहेगा, इससे भी जो है कुड़क हट जाएंगी। बहुत से आदमी जो है इसकी नाक में छल्ला घेर देते हैं तो उसी के जो बैराग से में लगे रहे यू, तो उससे भी जो इसकी कुड़क हट जावे। तो कुड़क हटाने में फ़ायदा है, कुड़क इसे अंडे हैच कराने में गर्मी का मौसम है कोई फ़ायदा नहीं है, क्योंकि आगे आगे गर्मी पड़ेंगी, पता चल रहा है कि गर्मी से परेशान होकर ये कभी भी उठ सकती है या भाग सकती है, तो अंडों का नाश हो जाएगा। तो बेहतर होगा कि इसकी कुड़क ही हटा लें हम। फिलहाल मैं जो है इसे ठंडे पानी में जो है, ठंडे पानी मतलब ताज़े पानी में जो है नहलाऊंगा। बस आप बने रहिए वीडियो के साथ, फिर देखते हैं इसका शौक। देखो मैं जो इसे पकड़ता हूँ ये कैसे करती है। तो दोस्तों मैंने जो इसे ताज़े पानी में जो नहला दिया है इसकी कुड़क हटाने के लिए। देखो ये कुछ इस, इस हालत में है, ये भूल गई अपना कुड़कपना।
ठीक है दोस्तों, यदि आपकी भी कोई मुर्गी कुड़क है तो आप जो इस तरीके से दो तीन बार नहवाएं ठंडे पानी में, ताज़े पानी में, वो जो है कुड़क वाले हार्मोन जो ख़त्म हो जाएंगे, शरीर की जो गर्मी है वो करीब करीब कुड़क जो हट जाएगी उसकी तीन चार दिन में ही। और आप जो है इसे बिल्कुल अकेले ना बैठने दें, इस तरीके से जो उसकी कुड़क हट जाएगी। ठीक है दोस्तों, मिलते हैं अगली वीडियो में, जब तक के लिए नमस्कार।